Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप अपने Samsung Galaxy A05s के फ़ोन में smart call setting को यूज कैसे करेंगे, उसको ऑन कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आप फ़ोन डायलर ओपन करिए जिससे आप कॉल करते हो। राइट साइड ऊपर की तरफ कॉर्नर में थ्री डॉट दिखेगा, आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, आपको सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सेटिंग के ऑप्शन पे जैसे ही आप लोग क्लिक करते हो इसके अंदर कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोग देखेंगे कॉल बैकग्राउंड है। अगर आप इनकमिंग कॉल बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। राइट साइड कॉर्नर में बैकग्राउंड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आप यहाँ पे अपना फोटो लगा सकते हैं, प्लस का आइकन ऊपर, इस पर क्लिक करके गैलरी से अपना फोटो लगा सकते हैं। जब भी कोई कॉल आएगी तो आपका फोटो स्क्रीन पर दिखाई देगा। ये हो गया एक चीज़ और जो कि कॉल से रिलेटेड है, और बहुत से फीचर है मैं आपको करके दिखाऊंगा, आप यहाँ से सेट कर सकते हैं, सेट एज कॉल बैकग्राउंड। अब कॉल आएगी तो इस तरीके से स्क्रीन पे दिखाई देगा। बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पे आंसर एंड एंडिंग कॉल का ऑप्शन मिलता है। ये काफ़ी ज़बरदस्त फीचर है और स्मार्ट फीचर है। जब आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पे इसके अंदर है रीड कॉलर नेम अलाउड। अगर इसको ऑन कर देंगे तो जब भी आप ब्लूटूथ से या किसी हैंडसेट से कनेक्ट रहेंगे तब किसी की कॉल आएगी तो उसका नाम बोलेगा। इसके बाद है आंसर ऑटोमेटिकली। अगर आप इसको ऑन कर देते हैं तब अगर आप अपने फ़ोन को ब्लूटूथ से कनेक्ट किए हैं तो जो भी टाइमिंग रहेगी ऑटोमेटिक यहाँ पे वो कॉल रिसीव हो जाएगी। यहाँ पे दोबारा क्लिक करके टाइम सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे press volume up to answer call, इसको ऑन कर देंगे तो जब भी कॉल आएगी volume up button plus button click करेंगे, बटन जो कॉल रिसीव हो जाएगी, और power button को प्रेस करेंगे तो कॉल कट जाएगी। इसके बाद बैक आते हैं। यहाँ पे है call display while using app, काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर है। जब आप किसी एप्लीकेशन का यूज कर रहे होंगे उस समय कॉल आएगी तो फुल स्क्रीन में दिखना चाहिए या पॉपअप में या मिनी पॉपअप में दिखना चाहिए। जो ऑप्शन चूज़ करेंगे उस तरीके से दिखेगी जब भी कोई कॉल आएगी, अगर एप्लीकेशन का आप यूज कर रहे हैं। तो ये थे सारे स्मार्ट फीचर, आप इनको यूज कर सकते हो।